जय महादेव। मैं सोनिया शर्मा हाजिर हूँ एक और ज्ञान भरी वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में हम आपको पूज्य पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताया गया एक बहुत ही सरल और कारगर उपाय बताने जा रहे हैं। उपाय उन लोगों के लिए है जिनके शरीर में कोई गांठ पड़ गई हो या कोई किडनी लीवर में कोई दिक्कत हो, तो वो लोग इस उपाय को कर सकते हैं। उपाय बहुत ही सरल है, इसलिए उपाय को समझने के लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको पूरा उपाय जो है वो करके बताएंगे। यह जो उपाय है उसी व्यक्ति को करना है जिसके शरीर में ये प्रॉब्लम्स हैं। तो सबसे पहले आपने जो है एक जल के पात्र में थोड़ा सा जल ले लेना है। उसके बाद आपने उस जल में कुशा डालनी है, जिसे हम दुर्वा भी कहते हैं। कुशा आप डाल दीजिए और 15-20 मिनट के लिए उस कुशा को जल में ही पड़े रहने देना है। फिर आपने शिव मंदिर जाना है और कुशा को बाहर निकाल देना है और जो जल है वो आपने शिवलिंग पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए उस जल को आपने शिवलिंग पर अर्पण करना है। उसके बाद जलाधारी से थोड़ा सा जल जो है प्रसाद के रूप में ले लीजिएगा। थोड़ा सा जल अपने शरीर के ऊपर छींटा दीजिए और थोड़ा सा जल प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लीजिएगा। ऐसा जो है आप लगातार करना शुरू करिए। कुशा वाला जल जो है वो आप शिवलिंग पर अर्पण करना शुरू करेंगे और उसका जो भाग है वो थोड़ा सा खुद ग्रहण करना शुरू करेंगे, तो इससे आपके शरीर में जो भी समस्या है, जो भी बीमारी है, वो धीरे धीरे उससे आपको राहत मिलने लगेगी। तो बहुत ही सरल और कारगर उपाय है जो गुरुजी ने हमें बताया है। इस उपाय को अवश्य करिए और इसका लाभ उठाइए। ऐसे और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। जय महादेव।